वनकम, वंदनम, स्वागतम, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपकी प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian Express के आइडिया, Editorial और एक्सप्लेनेशन पेज के डिस्कशन पे। आज डेट है 19 जैन 2024 और आज अब देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स हमें आज डिस्कस करना है। Editorial पेज पे आज आर्टिकल्स सारे आ, नहीं हैं, कुछ नया कुछ नहीं है। एसर का एक रिपोर्ट पे आया था जो हमने कल ही रिपोर्ट पे डिस्कशन किए थे, दो आर्टिकल सेम वैसा ही आज तीसरा आर्टिकल आया है, तो कुछ नया नहीं है उसमें से। और बाकी आर्टिकल्स वो सारे पॉलिटिक्स बेस्ड हैं। इधर आइडिया पेज पे अगर आप देखोगे तो दो तीन आर्टिकल्स मुझे मिले हैं। एक तो सी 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 आई पे है और गवर्नमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसमें कुछ कमियां बताते हुए ज़ीरो मतलब जो मिस्टर दीपक ओब्रेन है उन्होंने बताया है। और इसके अलावा एक ट्रेन ने अपना सॉरी जो चाइना है वो ट्रेन कॉरिडोर ज्वाइन कर रहा है कजाकिस्तान से, किर्गिस्तान से उज्बेकिस्तान, यानी साउथ और सेंट्रल एशिया की तरफ शिफ्ट हो रहा है। Actually belt and road initiative एक अलग है चाइना का, एक रोड इनिशिएटिव जो अभी शुरू कर रहा है वो एक अलग चीज़ है, ठीक है। शुरू पहले से ही था लेकिन ये अभी भी जियो पॉलिटिक्स की वजह से आगे बढ़ नहीं पाया। तो ये तीन आर्टिकल्स हैं, इसमें हम शुरू कर लेते हैं छोटे से आर्टिकल से। देखिए इसमें से अभी क्या है, राइटर बता रहे हैं कि जो चाइना है उसका अपना प्रोविज़न है शीजियांग, तो वहाँ से वो साउथ और सेंट्रल एशिया में जॉइंट करना चाह रहा है अपने आउटलेट जो जॉइंट होते भी हैं। पहला कौन सा है, जो खासगर खासगर से होता हुआ एक कुंजेर पास है, खुंजेर पास है ना, पास से होते हुए पीओ को पीओ के से निकलेगा, एक पास तो ये है। दूसरा जो है कासेर से वाया होते हुए इर्क्षतम इरिक्षतम पास है, एक पास कुंजेर पास है, एक है इरिक्षतम पास से होते हुए ये किर्गिस्तान जाएगा। और किर्गिस्तान से होता हुआ ये इसके अलावा एक नैरो क्लिफ रोड जाती है जो पामीर माउंटेन्स है, नदन में जो है पामीर माउंटेन से होते हुए ये तजाकिस्तान की तरफ जाएगा। तो राइटर्स पूरे आर्टिकल्स में यही बात करते हैं कि चाइना जो है ना अपने रोड, रेलवे, पाइपलाइंस के थ्रू जो है वो कजाकिस्तान पे पहुंचने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा है। कब? 1990 से ही। लेकिन अभी पता है इशू क्या है यहाँ पे ना, कजाकिस्तान से आपको उज्बेकिस्तान जाने के के लिए ना एक वैली है वहाँ पे, फरगना वैली, इसको क्रॉस करना बहुत ज़रूरी है वहाँ पे। लेकिन जियो पॉलिटिकल हर्डल्स की वजह से ना चाइना आगे नहीं बढ़ पा रहा है। और चाइना ने उसको नाम दिया है सी के you are, यानी China Kyrgyzstan Uzbekistan railway corridor, ठीक है। तो इस पर अब अब धीरे धीरे जो है अपना प्रोजेक्ट वो आगे बढ़ाता जा रहा है। तो आने वाले टाइम पे पता क्या होगा, ये उज्बेकिस्तान के बाद ना तुर्कमेनिस्तान, ईरान, टर्की तक पहुंच जाएगा इसका जो रेलवे है। तो इसका इशू एक और चीज़ पता क्या है, राइटर भी बता रहे थे कि जैसे जैसे रशिया का जो पावर है ना वो अपने सेंट्रल एशिया में कम होता जा रहा है वेस्ट एशिया की तरफ से, तो उसके वजह से क्या होता है चाइना अपना डोमिनेंस इन एरिया में दिखा रहा है थ्रू the railway. Roadway से, रोड से तो कर ही रहा है belt belt and road initiative से, लेकिन रेलवे से भी यहाँ काम शुरू हो रहा है, ठीक है। इसी के ऊपर पूरा आर्टिकल है। बाकी इन्होंने यहाँ के पॉलिटिक्स के बारे में बता रखा है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और इसके अलावा चाइना का जो ट्रेड है किर्गिस्तान के साथ two point twenty one point seven billion है, रशिया का एटीन है और उज्बेकिस्तान का ट्वेल्व है। तो इस तरीके से इनका ट्रेड है, काफ़ी अच्छा रिलेशन जो है बढ़ता जा रहा है। लेकिन अभी इंडिया के पर्सपेक्टिव से ये आर्टिकल में कुछ भी नहीं है, तो इसलिए मैं इसको ज़्यादा नहीं दे रही हूँ, ज़्यादा रीडिंग नहीं दे रही हूँ। बस इसमें से एक लास्ट इंडिया के लिए ये था कि जैसे चाबहार पोर्ट हमारे लिए नहीं है, क्योंकि चाबहार पाकिस्तान में है और चाबहार का यूज़ कौन कर रहा है, चाइना कर रहा है। तो इंडिया की क्या है, एक तो टेरिटरी इंटीग्रिटी बहुत है, वो सोवरेंटी के बेस पे चलता है, इसी वजह से उसने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव भी ज्वाइन नहीं किया है। तो देखिए लेट लेट्स सी आगे क्या होता है कि बैलेंस ऑफ, राइटर कह रहे हैं बैलेंस ऑफ पावर को अगर आप बना के रखोगे तो आप यूरेशिया, यूरोप और एशिया को मिलाने वाले यूरेशिया, उसके अलावा और भी आगे जाके अपना ट्रेड आप बढ़ा सकते हो। ठीक है, खैर आने वाले टाइम पे आई होप सो इसमें आर्टिकल्स आएंगे, अभी तक आए नहीं हैं, लेकिन आप ये याद करना सी के you exam में आ सकता है, क्या है ये C K U R, China Kyrgyzstan Uzbekistan railway है ये, ठीक है। और ये पासेज याद रख लेना, खासगर पासेज, और इसके अलावा आपका जो खासगर वाया इर्कस्तम, इर्कस्तम पास है और कुंजेरब पास है, ठीक है। एक बार आप मैप में देख लीजिएगा ये वाले लोकेशन सारे, बस इसमें यही है, बाकी देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या डिस्कशन होता है। नेक्स्ट आर्टिकल ये कॉम्पिटिटिव कंपटीशन कमीशन के बारे में है। देखिए ये जो रवनीत कौर है ना, ये अभी प्रेजेंट वहाँ की हेड है, ठीक है। तो उन्होंने अपने कंपटीशन कमीशन के बारे में बताया कि क्या क्या करता है। पहले मैं एक ब्रीफली बता दूँ कि जो कंपटीशन कमीशन है ना, ये अपना आया था दो हज़ार दो में, ठीक है। ये आ, मतलब स्टैट्यूटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी नहीं है, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्ट के थ्रू पास किया है। और इसने किसको रिप्लेस किया है, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में ना एक एक्ट था, monopolies and restrictive trade practices act nineteen sixty nine, जिसको हम एम आर टी पी एक्ट बोलते थे, उसको रिप्लेस करके ही कंपटीशन एक्ट दो हज़ार दो लाया गया था, ठीक है। और ये आ, किस कमेटी ने रेकमेंड की थी, राघवा कमेटी ने रेकमेंड करी थी कि हमें एम आर टी पी एक्ट की जगह हमें कंपटीशन एक्ट दो हज़ार दो लाना चाहिए। और इसका मेनली काम पता क्या होता है कि मेनली काम ये करता है कि जो एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स होते हैं ना, कि मतलब पर्टिकुलरली कंपटीशन मार्केट का आ, एक कंपनी को फेवर ज़्यादा कर रहा हो या एक कंपनी के प्रोडक्ट्स ज़्यादा सेल हो रहे हो और बाकी कंपनी में कंपनी के कॉम्पिटिशन डाउन हो गए, उस चीज़ को ये स्टॉप करता था, रोकता था। इसका एक अपना एक ट्रिब्यूनल भी है, कंपटीशन अपीलेट ट्रिब्यूनल, ठीक है, जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के अंडर में ही काम करता है ये। और, और ठीक है, तो इसी तरीके से अब देखिए, और हाँ एक और चीज़ है, ये क्वासी जुडिशियल बॉडी है, इसी वजह से क्या क्वासी जुडिशियल बॉडी में इसके पास थोड़े बहुत अथॉरिटीज़ होते हैं केसेस को डील करने के, चार्जेस लगाने के, पेनल्टी पेनल्टी लगा सकता है ये। तो अभी आगे केसेस मैं बताऊंगी आपको एग्जाम्पल के साथ। तो चलो देखते हैं राइटर क्या बता रही हैं इसमें, रवनीत कौर जो है। तो इन्होंने जो है बात करी है कि जो ये चेयरपर्सन एक्चुअली जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है अभी प्रेजेंटली रवनीत कौर जी हैं, ठीक है। तो इन्होंने बोला है कि जो कंपटीशन कमीशन है ना, ये क्या काम करता है, नेविगेटिंग द कॉम्प्लेक्स चेंजेस, यानी हमारे पास जो है, इन्होंने कहा कि हमारे पास नए नए अपॉर्चुनिटी के साथ साथ इंस्टीट्यूशन के पास अलग अलग चैलेंजेस भी आते हैं जो हमें फेस करने पड़ते हैं, ठीक है। इंडिया ने अपने इंडिपेंडेंस के बाद रिमार्केबल स्टोरी बनाई है अपनी, स्पेशली अपनी इकोनॉमी को ग्लोबल मार्केट बनाने में, है ना। और आज वो जिस जिस लेवल पे है वहाँ पे बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं और उतने ही अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। तो उसी चीज़ को देखते हुए जैसे अगर आप इंडिया की बात करोगे तो न्यू बिजनेस मॉडल है, इंटरकनेक्शंस ग्लोबल मार्केट्स में इसके बढ़ रहे हैं और इसी वजह से इसी बेसिस पे हम अपने इकोनॉमी जो लैंडस्केप है इंडिया का वो हम देख सकते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें होनी चाहिए। इन चीज़ों को स्टेबल करने में फेयर कंपटीशन होना सबसे मेन रीज़न है। मेन बहुत बहुत जो मूल रीज़न होता है ना कि इनकी वजह से ग्लोबल मार्केट आप स्टेबल ही रह पाते हो, क्योंकि फेयर कंपटीशन होना बहुत ज़रूरी है। तो उसी काम को कौन करता है, सीसीआई करता है, ठीक है। सीसीआई क्या करता है, फोर फ्रंट पर आकर कंपटीशन और एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस को चेक करता है कि ये कहीं ऐसी तो चीज़ें नहीं है। इनका जो काम है ना, एम जो है वो ऐसा है कि ऐसा इकोसिस्टम बना रहा जो इनोवेटिव्स हो, ठीक है, कंज्यूमर इंटरेस्ट के हो और कंज्यूमर प्रोटेक्टिव भी हो, ठीक है। तो ये बताती हैं कि सीसीआई दो चीज़ों को मेजरली काम करती है, एक है इन्फोर्समेंट एक्शन, एक है इन एडवोकेसी मेजर। इन्फोर्समेंट एक्ट में मतलब ये है कि कंपटीशन, अगर जैसे मार्केट है तो वहाँ पे कहीं एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस तो नहीं हो रही हैं जिसकी वजह से जो मार्केट है वो वन तरफ, एक तरफ झुकी हुई है, एक ही पर्टिकुलर पार्टी को दे रही हो। फॉर एग्जांपल के लिए मैं अगर एग्जांपल दूँ, जैसे जब से जियो आया था, आप याद रखिएगा 2016 में जियो ने फ्री सिम बांटना शुरू किया। उसके बाद से क्या हुआ, कॉम्पिटिटिव जो टेलीकॉम का है उसमें इंटरनेट वाले मार्केट में डाउनफॉल हो गया। एक साल तक उन्होंने free of cost SIM telling call दिया, बाकी उस समय जो आपका Docomo, Airtel, Idea, Vodafone within a one year के अंदर अंदर ये सारे लॉस में हो गए, है ना। और 2018 तक आते आते, 19 तक आते आते ये सारे मार्केट से गायब ही हो गए। तो यहाँ फेयर मार्केट नहीं है ना सीधा सीधा, क्योंकि पर्टिकुलर एक कंपनी ने इतना हाइक किया, इतने अपने मार्केट की जो रेट है वो इतना डाउन कर दिया कि बाकी चीज़ें प्रोडक्ट हाई कॉस्टली लगने लग गई। अब ओवरऑल कहीं ना कहीं देखो तो जियो मोनोपोली में है काफ़ी, लेकिन फिर भी कॉम्पिटिशन में एयरटेल है, लेकिन इसमें भी बहुत ज़्यादा केसेस हुए थे इसका, है ना। तो वैसा ही है कि ये ये चेक करता है कहीं एंटी कंपटीशन प्रैक्टिसेस ना चल रहे हों, पहली चीज़। दूसरा जो काम ये करता है वो ये करता है कि जो स्टेक होल्डर्स हैं, ठीक है, वो अपने एडवोकेसी के साथ काम कर सके वर्क कल्चर में, ताकि कंपटीशन मेंटेन रखे मार्केट में। कैसे? फॉर एग्जांपल जो स्टेक होल्डर्स हैं यानी जो इन्वेस्टर्स हैं वो मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं और उन्हें लगता है कि अगर कोई केस है, चार्जेस हैं जो सामने वाले कंपनी पर लगाना है तो उसके लिए एडवोकेसी हो, वो सारी चीज़ें जो हैं आपका सीसीआई देखता है ताकि मार्केट में फेयर कॉम्पिटिशन बना रहे, ठीक। इसके अलावा सीसीआई जो है ना ये मैंडेट करती है किस चीज़ के लिए कि elimination of practices having adverse effect on competition, promotion, sustenance of competition, protection of consumer interest, ensuring freedom of trade. देखिए ये मैंडेट करते हैं कि आपको कुछ भी अगर आप प्रैक्टिसेस करते हो, कहीं ऐसा ना हो कि वो जो है मार्केट में मोनोपोली को लेके आए, फ्रीडम ऑफ ट्रेड को आ, आ, मतलब कम करे, तो फ्रीडम ऑफ ट्रेड को प्रेफरेंस रखते हुए, मतलब फ्रीडम ऑफ ट्रेड हो, कंज्यूमर के जो राइट्स हैं वो हानि नहीं होनी चाहिए, वो कमी नहीं होनी चाहिए मार्केट में, इस चीज़ को इंश्योर करती है सीसीआई, ठीक है। इसके अलावा इसने कहा है कि सेम ही चीज़ बार बार रिपीटिंग होती है। और हाँ, इन्होंने एक और चीज़ जो बोली है, इन्होंने बोला कार्टेलाइजेशन या प्राइस फिक्सिंग या बिड रिजिंग जो है वो सब चीज़ें ना हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा आ, आ, किसी के पास टेंडर जाता है ना, जैसे ब्रिज बनाना है, सड़क बनाना है, तो मोस्ट मोस्ट प्रोबेबली ये भी कोशिश होती है, ये मैं एक एग्जांपल बता रही हूँ कि वो जो गवर्नमेंट है या जो लोकल अथॉरिटी है वो कोशिश करते हैं कि वो अपने साइड वाले को ज़्यादा दे, अपने नोन वाले पर्सन को दे। तो इससे क्या होगा कि पर्टिकुलर एक कंपनी को मिल रहा है टेंडर, बाकी कंपनी को नहीं मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं फेयर कॉम्पिटिशन नहीं है ना। आपके पास ये प्राइस फिक्सिंग हो रही है कि अगर आपने मेरे कंपनी को लिया टेंडर के लिए तो मैं आपको इतना परसेंट, दस परसेंट प्रॉफिट दे दूंगा। गवर्नमेंट के ऑफिस को ये बात करती है, इंटर क्लर्क ऑफिस में बहुत ज़्यादा चलता है, है ना। तो इन चीज़ों को ये ध्यान देती है सीसीआई जो है, ठीक है। इसके अलावा ये इंश्योर करती हैं कि जो कंपनीज़ हैं उसका अपने आप में एक डोमिनेंट ना रह जाए, और उसके ऊपर ये क्या करती है, pricing, denial denial of market access, predatory pricing जो होती है, इस तरह एग्रीमेंट के थ्रू जो है वो क्या करती है कि हेल्दी कंपटीशन को बनाने का ये पूरा पूरा फोकस ध्यान रखती है सीसीआई जो है। तो ये पूरा आर्टिकल में आप देखोगे ना, आपको बहुत जनरल चीज़ें ही मिलेंगी, ये करती है वो करती है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिवली बोला है इनके जो चेयरपर्सन है, नो डाउट वो अपनी तारीफ़ करेंगी। और इसके अलावा इन्होंने कहा है कि अगर एक कंपनी जो है एक्वायर करती है अनदर के साथ, तो वो ये ये ध्यान रखना है कि ये इनका जो पोटेंशियल है। फॉर एग्जांपल जैसे इन्होंने इसमें पूरे में बताया होता है कि जैसे आप एग्जांपल ले लो, आपने सुना होगा एक्सिस बैंक ने ना आईसीआईसीआई बैंक के साथ मर्ज कर लिया, कैनरा बैंक ने एक्सिस के साथ मर्ज कर लिया, या किसी कंपनी ने इसके साथ मर्ज कर लिया, है ना, जैसे वोडाफोन ने आइडिया के साथ मर्ज कर लिया था। आपने बहुत सारे प्राइवेट कैपिटल प्राइवेट एंटिटीज़ के सुने होंगे, है ना। तो राइटर कह रही हैं कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि इनके मर्जर से इनका मार्केट इतना बड़ा हो जाए कि कंज्यूमर इन्हीं की तरफ शिफ्ट हो जाए और बाकी जो प्लेयर्स हैं वो आउट ना हो जाए मार्केट से, ठीक है। तो सारा मार्केट पावर ये अपनी तरफ ना खींच लें, इस इस चीज़ का भी ध्यान सीसीआई रखती है, ठीक है, ताकि जो है प्रैक्टिसेस इन्वायरमेंट का जो है वो कॉम्पिटिशन का प्रैक्टिसेस रहे, फेयर रहे, लिमिटिंग चॉइसेस फॉर कंज्यूमर ना रहे, है ना। और इसके अलावा जो इनोवेशंस होनी चाहिए वो चीज़ें और होती रहें ताकि स्मॉलर कॉम्पिटिटर्स जो हैं वो भी सर्वाइव कर सकें, ठीक। इसके अलावा सीसीआई ये कहती हैं कि जो आपका सिचुएशन है मार्केट का, कई बार क्या होता है कि जो आपके फ्यू प्लेयर्स हैं ना वो डोमिनेट कर जाते हैं, ठीक है, और उसकी वजह से जो उनकी पूरी इकोनॉमिक की हेल्थ है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट हो जाती है। तो उस चीज़ का ध्यान रखना जो काम है मेनली फॉर कंज्यूमर वेलफेयर के लिए वो काम कौन करता है, सीसीआई करती है, ठीक है। इसके अलावा बार बार वही है कि मार्केट कॉम्पिटिटिव ध्यान रखना है, लॉन्ग टर्म रखना है, बैलेंस रखना है, सेम चीज़ है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको यहाँ बताती हूँ, एक अच्छी चीज़ इन्होंने बताई है कि अपने स्टेक होल्डर्स को ना एजुकेट भी करती हैं। किस बारे में एजुकेट करते हैं कि आपको कैसे बेनिफिट्स मिलेगा, कॉम्पिटिशन एनवायरनमेंट कैसा बनाना है, पॉलिसीज़ कैसी बनानी है, इस बारे में ये गाइडेंस देती है सीसीआई, ठीक है। और इसके अलावा आप फेयर प्राइसेस, वही सेम चीज़, टेक्नोलॉजी इन्वॉल्वमेंट के साथ साथ, हाँ एक और चीज़ इन्होंने है ना बहुत अच्छा जो बताया, यहाँ पे देखिए आप कि ना जैसे जैसे डिजिटल इकोनॉमी बढ़ेगी ना वैसे भी ये थोड़ा ध्यान रखती है कि यहाँ पे यूनिक चैलेंजेस आएंगे। अब मैं एग्जांपल से आपको बताती हूँ, यहाँ एग्जांपल नहीं है, मैं अपने से बताती हूँ कि फॉर एग्जांपल आपने अभी देखा होगा एक डेढ़ साल पहले गूगल पे सीसीआई ने कम से कम हज़ार बारह सौ तेरह सौ के आसपास चार्ज लगा दिया था, तेरह सौ करोड़ का। पता है क्यों? क्योंकि सीसीआई ने ये बोला था फॉर एग्जांपल अगर कोई भी इंसान एंड्रॉयड फ़ोन लेना जा, जा, जाता है ना, तो आप देखना कभी भी, आप अपने फ़ोन्स में भी देखना, जितने आपके पास गूगल स्टोर होगा या फिर आपका प्ले स्टोर होगा या फिर आपका जो यूट्यूब है या मैपिंग हो गया या लेंस हो गया, लेंस सर्च हो गया या कुछ भी चीज़ हो गया ना, वो गूगल का ही प्रोडक्ट होगा जो इनबिल्ट आता है, जिसको कंज्यूमर हटा भी नहीं सकता। उसको नहीं पसंद है कि भैया जैसे उसने इंस्टाग्राम हटा दिया, व्हाट्सएप हटा दिया, फेसबुक हटा दिया, तो मुझे यूट्यूब नहीं चाहिए, वो यूट्यूब को डिसेबल ही कर सकता, हटा नहीं सकता। इसके अलावा बाकी चीज़ों को भी डिसेबल कर सकता है, लेकिन हमेशा के लिए अनइंस्टॉल नहीं कर सकते हो आप। देखना ये कंपलसरी है कहीं ना कहीं। और इसकी वजह से क्या होता है कि ये फैसिलिटीज़ कोई और कंपनी इक्वली नहीं दे पाती है, ठीक है। तो यहाँ फेयर कॉम्पिटिशन नहीं हुआ ना कि यूट्यूब जैसे कोई और, आपने देखा है कभी यूट्यूब जैसे कोई और एंटिटी है जो लोग ह्यूज नंबर पर यूज़ करते हो? बिल्कुल नहीं, है ही नहीं। तो वो और मार्केट में उसको इंश्योरिटी दी नहीं। और यूट्यूब फेमस होने का मेन रीज़न फ़ोन पे अवेलेबल होना, और फ़ोन पे जो है और मार्केट और फ़ोन पे है पूरा कब्जा किसने कर रखा है, गूगल ने कर रखा है। तो उसकी वजह से ही ना यहाँ पर राइटर ने जो डिजिटल इकोनॉमी की बात करें ना, वहाँ ये एग्जाम्पल एकदम प्रॉम्प्ट बैठता है, क्योंकि गूगल पे चार्जेस लगे थे इस चीज़ के और वो टैक्स भी पे नहीं करते हैं, ये इस चीज़ का भी चार्जेस सीसीआई ने लगाया था। तो वही चीज़ है कि राइटर बता रही है कि सीसीआई जो इनके चेयरपर्सन है कि हम इस चीज़ को देखते हैं कि कहीं आपका कॉम्पिटिशन जो है वो सिर्फ और सिर्फ अपने ही लेवल पर ना हो, मोनोपोली टाइप ना हो, ये इनोवेशन के हिसाब से कंज्यूमर का इंटरेस्ट रखे, क्योंकि कंज्यूमर के पास ऑप्शन नहीं है ना। अब वो गूगल मैप के अलावा कौन से मैप पे यूज़ करे, या फिर उसके पास हमारे इंडिया का खुद का मैप है लेकिन उसके अलावा भी हम गूगल का मैप यूज़ करते हैं, हमारे पास यूट्यूब के अलावा ऑप्शन नहीं है या और कोई कंपनी आगे है ही नहीं, तो हम यूट्यूब ही सर्च करते हैं कोई भी चीज़ अगर हमें सर्च करनी हो। तो वही चीज़ है, वही रेकमेंड कर रही हैं कि डिजिटल इकोनॉमी जैसे जैसे बढ़ती जा रही है, डिजिटल मार्केट जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है, सीसीआई के पास उसके अकॉर्डिंग नए चैलेंजेस आ रहे हैं। तो वो भी इस चीज़ को ध्यान रखती हैं, उनके एग्रीमेंट्स से लेकर उनके डेटा मोनोपोलाइजेशन जो होता है वो सारे लेवल प्लेइंग फील्ड है। तो इसमें सीसीआई जो है फोकस करती है ताकि उसके डोमेस्टिक जो प्लेयर्स हैं वो आउट ना हो जाएं। तो इसके अलावा ये सेम जो है रेगुलेशन, एडवोकेसी, इंटरनेशनल कॉपरेशन के साथ साथ जो है फ्रेमवर्क अपना बनाती रहती है ताकि इन्वायरमेंट जो है वो मेंटेन होता रहे। सेम ये पूरा आर्टिकल सेम इसी चीज़ के बारे में है।
और बाकी इसके अलावा अगर आप कुछ अलग देखोगे तो वही है, बार बार वो अपना एनवायरनमेंट, अपना कंड्यूसिव ग्रोथ, इंश्योरिंग फेयर कंपटीशन, है ना, रेगुलेशंस को बनाना, इन्हीं चीज़ों के बारे में वो बार बार बता रही हैं। हाँ, एक चीज़ और ये है कि जो सीसीआई है ना वो विजिलेंट मॉनिटरिंग है किसका, मार्केट प्रैक्टिसेस का, कि ये इंश्योर करता है कि मार्केट जो है कॉम्प्रोमाइज़ ना करे एंटी कॉम्पिटिटिव बिहेवियर से। एंटी कॉम्पिटिटिव जैसे मैंने आपको जियो वाला बताया, इसके अलावा आपका जो ये गूगल वाला एग्जाम्पल है कि ये कहीं ना कहीं एंटी कॉम्पिटिटिव है ना, कि भाई अब गूगल को टक्कर देने वाली कोई कंपनी है ही नहीं। अब अगर आप एप्पल का फ़ोन लोगे तो एप्पल खुद का अपना प्ले स्टोर सब चीज़ अपना रखती है, तो वो उसका खुद की कंपनी है। तो, तो गूगल को अपने गूगल पिक्सल फ़ोन जो लॉन्च करता है उसके अंदर ही सीमित रहना चाहिए ना, वो एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर क्यों अपनी मार्केटिंग कर रहा है, और ऐसी मार्केटिंग जिसमें और प्लेयर्स आ ही नहीं पा रहे हैं, राइट, आप समझ रहे हैं। तो वही चीज़ है कि सीसीआई जो है इस पर काम करता है। और इसके अलावा ये जो है ये collaborative with other regulatories bodies, ये क्या करती है, गवर्नमेंट के अदर बॉडीज़ के साथ, गवर्नमेंट एजेंसी के साथ, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी कोलैबोरेट करती है, ताकि ये चीज़ें देख सके, क्योंकि मार्केट ओवरऑल ग्लोबली है, प्राइवेट एंटिटीज़ और गवर्नमेंट एंटिटीज़ दोनों होते हैं, तो सीसीआई को इस काम के लिए दोनों से कोलैबोरेट करना होगा, तो उस वजह से ये अपने आप को आगे रखती है। और इनका मेन एम है हम पोटेंशियल मार्केट को डिस्ट्रप्शंस के साथ आगे बढ़ा सके, कंपटीशन को बढ़ा सके, वाइब्रेंट एंड फेयर रहे, टेक्नोलॉजी एफिशिएंट के साथ रहे हमारी स्ट्रैटेजी, और इंडिया की जो इकोनॉमी है वो इमेंस पॉसिबिलिटीज़ के साथ भरा हुआ है। और हमारे जैसे 75 ईयर्स हमारे पास हो गए इंडिपेंडेंस के, तो सीसीआई ने ये कहा है कि हमारे पास अब इकोनॉमी की जो जर्नी है वो हमारी कॉम्पिटिटिव, इंक्लूसिव और रेजिलिएंट होनी चाहिए आने वाले टाइम पर भी। तो ओवरऑल यही है, बेसिक चीज़ें हैं, ऐसा कुछ खास केस स्टडी वगैरह नहीं दी है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने एग्जांपल्स दे दिए है। बट आप एक बार आप एक बार क्या करिएगा, सीसीआई के बारे में एक बार उसके जो कंपटीशन कंपोजिशन है उसके बारे में, और उसके अलावा उसके जजमेंट्स हैं थोड़े थोड़े, जैसे सीमेंट कंपनी, एक मैं एग्जांपल बताती हूँ आपको ना, सीमेंट कंपनी पे भी ना 2005 का बहुत बड़ा पुराना एग्जांपल है। सीमेंट कंपनी थी जिसमें ना प्राइस फिक्सेस हो रहा था, फिक्स प्राइजेज और कंट्रोल मार्केट कर रखा था, जिसकी वजह से इसने कार्टेलाइजेशन जिसको बोलते हैं इसमें, उसमें इसने कम से कम 63 बिलियन के आसपास वो लगा दिया था, चार्ज लगा दिया था। इसके अलावा आपका हाँ बहुत फेमस एक केस था आपका 2013 के आसपास और 2017 में भी वापस आया था कि जो बीसीसीआई है यानी board of control for cricket in India है ना, वो फिक्सिंग करती है, पहले से ही डोमिनेट होता है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई बहुत अच्छा प्लेयर है, ऑडियंस को एक्सपेक्ट है कि वो अच्छा क्ले सिक्स फोर अच्छा रन स्कोर करेगा, देखा तो जाते ही फेल हो गया, यानी जाते ही आउट हो गया। तो बीसीसीआई ने बीसीसीआई की ये करती है कि डोमिनेट पोजीशन, यानी कहीं ना कहीं बीडिंग करती है, बेट्स वगैरह लगते हैं उसमें, ठीक है। आईपीएल के लिए भी ये चीज़ सीसीआई ने देखा था कि आईपीएल में भी बहुत ज़्यादा सट्टेबाजी चलती है, ठीक है। गूगल पे भी हुआ, और इसके अलावा और भी एग्जाम्पल्स अगर आपको मैं याद दिलाऊं, जैसे रिलायंस पे भी हुआ है और एयरलाइंस पे भी 2015 में एक बार हुआ था। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, तो आपको ये याद होनी चाहिए, पता होनी चाहिए कि इसका काम क्या क्या है, ठीक है।
और क्या है। तो इस तरीके से आप इस पूरे एक्ट को जो है आप समझ सकते हो सीसीआई का। नेक्स्ट आर्टिकल हम देख लेते हैं, एक छोटा सा आर्टिकल है जो एग्जाम्पल मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छा है। देखिए इसमें राइटर ना भाखड़ा नांगल जो आपका डैम है उसके बारे में बता रहे हैं कि ये बहुत ही अच्छा डैम है जो मेनली इंडस्ट्रियल एरिया को, कॉटेज को, वहाँ के लोगों को बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट देता है। ये इसलिए लैंडमार्क नहीं है क्योंकि ये बहुत बड़ा है, लेकिन ये लैंडमार्क इसलिए है क्योंकि इसका जो इसका जो बना हुआ स्ट्रक्चर है ना, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये एक मंदिर से कम नहीं है। मतलब एक्चुअली ये थोड़ा सा क्रिटिसाइज, थोड़ा नहीं पूरे ही आर्टिकल में क्रिटिसाइज़ किया है गवर्नमेंट के अगेंस्ट, क्योंकि लोग आजकल मंदिर मंदिर ज़्यादा कर रहे हैं। तो राइटर जो है क्वेश्चन मार्क लगा रहे हैं सरकार पर कि आपने इंफ्रास्ट्रक्चर में काम क्या किया है। मेनली टारगेट पता क्या, इन्होंने कहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में क्वालिटी ज़ीरो हुई है, क्वांटिटी तो सोचो छोड़ो आप। उसके बाद विद प्रूफ के साथ ये बता रहे हैं क्या है। देखिए रोड में राइटर ने बताया कि है ना कुछ कुछ फैक्ट्स बताएं कि हमारा जो अभी इंफ्रास्ट्रक्चर चल रहा है ना, ये सरकार कह रही है इंफ्रास्ट्रक्चर में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है जिसमें लो क्वालिटी है, जिसकी वजह से जो ब्रिजेज हैं, रोड है, ख़राब हो जा रहे हैं आए बन के कुछ साल भर के अंदर ही। तो राइटर क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, उसके एग्जाम्पल्स इसमें बताएं। देखिए हमें इन एग्जाम्पल्स को है ना यूज़ ज़रूर करना है, नो डाउट ये हो ही रही है ना, ये एक इशू है, क्योंकि ये इशू कहाँ है, कहीं ना कहीं करप्शन का ये एक मैं, मैं वो है, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी लोकल लेवल पे क्या करती है, अपने जो रिलेटिव्स होते हैं उनको प्रेफरेंस देती है। ये बात सच है, भले बड़े लेवल पे नहीं होता लेकिन छोटे लेवल पे तो बहुत मीडियम लेवल तक बहुत ज़्यादा होता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि जनता का जो टैक्स है वो गलत तरीके से यूज़ हो रहा है। तो बीइंग अ ब्यूरोक्रेट होकर आपको डायरेक्टली तो क्रिटिसाइज़ नहीं करना, लेकिन विद एग्जाम्पल के साथ आप रख सकते हो कि ये क्वेश्चन पर अकाउंटेबल तो है ना, सरकार तो अकाउंटेबल है इन चीज़ों के लिए। तो हम इस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं, बी स्मार्टली, राइट। तो 2023 में ना अभी क्या हुआ था, पार्लियामेंट कमेटी ने क्रिटिसाइज़ किया था जो रूरल डेवलपमेंट के लिए सड़क बन रही है ना, पीएम ग्रामीण सड़क योजना, उसके अंदर इन्होंने सीधा सीधा बोला कि पुअर क्वालिटी कंस्ट्रक्शन है। सोचो पार्लियामेंट्री कमेटी ने बोला है ये बात कि पुअर क्वालिटी कंस्ट्रक्शन के साथ बनाई जा रही है। और यूनियन गवर्नमेंट ने ये प्रॉमिस किया था कि है ना वो रूरल सेटलमेंट के साथ स्कूल, हॉस्पिटल और एग्रीकल्चर और मार्केट्स बनाएगी, जबकि प्रोजेक्ट अभी पचास किलोमीटर तक की सड़कें तक नहीं बनी हुई अभी, बाकी चीज़ें तो आप छोड़ दीजिए, ठीक है, इनकम्प्लीट है। उसके बाद राइटर बता रहे हैं कि फेज़ वन जो भारत माला प्रोजेक्ट है ना हमारा, वो अभी फेज़ वन में ही अटका हुआ है और उसमें अभी थर्टी नाइन परसेंट तक ही कंप्लीटन हो, कंप्लीशन हुआ है, लेकिन इसको इस पूरे प्रोजेक्ट को दिए हुआ जो पैसा है वो भी लग चुका है और अभी फिफ्टी एट परसेंट पैसा ज़्यादा और एस्टिमेट है कि इसमें ज़्यादा लगेगा भारत माला प्रोजेक्ट में, ठीक है, कॉस्ट ज़्यादा हो रही है। इसके अलावा राइटर बता रहे हैं टनल में अभी जैसे उत्तरा उत्तरकाशी टनल हुआ था जिसमें सत्रह सत्रह दिन तक एक मंजीत लाल करके पर्सन फंस गया था टनल के अंदर। सेम उनके भाई के साथ दो हज़ार बाईस में महाराष्ट्र में हुआ था, वो भी सेम कंस्ट्रक्शन के टनल में फंस गए थे, ठीक है। ये केसेस हैं, और भी केसेस इसमें राइटर ने बताए हैं।
जैसे राइटर बता रहे हैं कि एक मिनट, हाँ सेम इसी के अलावा सबसे बड़ी बात जो है ये मुंबई का केस था, है ना। और इसके अलावा इन्होंने कहा कि समृद्धि एक्सप्रेस करके एक मुंबई में है, उस पर भी सेम ऐसे हुआ था कि कोलैप्स हो गया वहाँ का जो एक्सप्रेस वे है और बीस वर्कर मारे गए। और सबसे दुख की बात यह है कि जिस कंपनी ने समृद्धि एक्सप्रेस बनाया उसी को ही पहले वाला जो मुंबई वाला जो टनल था वो भी बनाने के लिए दिया था। तो राइटर यही बार बार ये फोकस करते हैं कि जिसने गलती करी उसी को वापस अपॉर्चुनिटी दी जा रही है। आगे देखिए ब्रिजेज एंड फ्लो फ्लाईओवर में राइटर बता रहे हैं कि है ना मचूचू रिवर करके है जो अक्टूबर 2022 में है वो कोलैप्स हो गया था, जिसके अंदर बहुत सारे लोग मारे गए, जो कि गुजरात का सबसे बड़ा एक डिज़ास्टर है अभी तक का, ठीक है। और ये माना जा रहा है कि ये मेनली नेग्लिजेंस है किसके, अथॉरिटीज़ के नेग्लिजेंस के वजह से ही ये इंसिडेंट्स हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा राइटर बता रहे हैं कि अभी कुछ मंथ पहले ही बना हुआ एक मिंडोला रिवर पे ब्रिज था जो कोलैप्स हो गया। तो जो प्राइमरी जब इन्वेस्टिगेशन हुई ना तो उसमें पता चला कि जिस कंपनी ने पहले वाला सेवरल मतलब जिस कंपनी ने ये ऊपर वाला ब्रिज बनाया था ना, सेम उसी कंपनी ने वापस गुजरात में इसको बनाया है, ये मिंडोला रिवर पर ब्रिज। और इसके अलावा साउथ गुजरात में इसी कंपनी, पर्टिकुलर कंपनी का नाम नहीं लिया, पर्टिकुलर एक कंपनी ने ही साउथ गुजरात में सारे ब्रिजेस बनाए। मतलब राइटर बार बार चाहे वो टनल हो, चाहे वो ब्रिजेस हो, चाहे वो रोड हो, उसमें फोकस कर रही है कि अगर एक कंपनी को अगर जो टेंडर दिया जा रहा है और वो उससे पता चल रहा है कि वो एक साल तक भी नहीं टिक पा रहा उसका कंस्ट्रक्शन, और वापस उसी को ही अदर कंस्ट्रक्शन देना, ये साफ साफ ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर की क्वालिटी के साथ खेल करने के बराबर है, राइट। तो सेम इसके अलावा एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल यूज़ करते हैं राइटर कि 2023 अक्टूबर में पालनपुर कोलैप्स्ड हुआ था, जहां लोग काम कर रहे थे, लेकिन वो वर्कमैनशिप एरर के वजह से हुआ था, ठीक है। तो सेम मध्य प्रदेश में एक है सीलमाबाद करके, फरवरी 2022 में वहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्कर जो है दब गए थे, टनल के अंदर कोलैप्स हो गए थे। और सेम ऐसा ही करम डैम करके एक प्रोजेक्ट है 2022 में जो 304 करोड़ का था, उसके वजह से हमने 18 गाँवों को खाली करवाया। और राइटर बता रहे हैं कि वो जो डैम का प्रोजेक्ट है ना वो बीजेपी के अली अलाइड लोगों को ही गया हुआ था, और स्कैम करा है किसका, ई टेंडरिंग का स्कैम, मतलब किसको जाएगा, इसमें भी स्कैम है। उसके अलावा तीन मंथ बाद पता चला कि जिस कंपनी को आ, आ, मतलब इस पर केस भी हुआ, बीजेपी ने जिसको ई टेंडरिंग जिस कंपनी को दिया उस पर केस भी हुआ, लेकिन तीन मंथ में पता चला कि जिस कंपनी को ब्लैक लिस्ट कर रखा है ना उसी कंपनी को, मतलब केस में ये बोल दिया था कि ब्लैक लिस्ट है यानी अब आप कोई काम नहीं करोगे या आपको कोई टेंडर नहीं दिया जाएगा, जबकि इसी ब्लैक लिस्टेड कंपनी को रिपेयर और मेंटेनेंस करने के लिए वापस सरकार ने काम दे दिया है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। इसके अलावा जैसे रेलवे का बता रहे हैं कि रेलवे का देखिए राइटर बता रहे हैं कि हमें बुलेट ट्रेन चाहिए, किसको पसंद नहीं है बुलेट ट्रेन, हर नागरिक को पसंद है कि भाई बुलेट ट्रेन चाहिए, लेकिन भाई पहले प्रायोरिटी तो देखो कि हमें किस चीज़ की ज़रूरत है। तो राइटर बता रहे हैं कि एक वैनिटी प्रोजेक्ट यानी एक बुलेट ट्रेन बनाने के लिए ना आपको कम से कम 200 करोड़ चाहिए, जबकि उससे ज़्यादा हमें अभी जो ज़रूरत है वो है फ्रेट कॉरिडोर। फ्रेट कॉरिडोर यानी माल गाड़ियाँ जिसमें जाती हैं, फॉर एग्जाम्पल स्पेशली जो जैसे एग्रीकल्चर का एरिया है कोई, है ना, सब्जियाँ बनाते हो या दूध निकालते हो या फिर आसपास के कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो बहुत जल्दी बहुत ही फ्रिजाइल है, बहुत सॉफ्ट है, ज़्यादा दिन तक नहीं टिक पाएगा, उनको मार्केट तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है, तो उनके लिए फ्रेट कॉरिडोर ज़्यादा बनाए जाते हैं। तो राइटर बोल रहे हैं हमारी प्रायोरिटी फ्रेट कॉरिडोर्स को बनाने की है, स्पेशली अगर आप यूपी साइड देखोगे तो बहुत कम फ्रेट कॉरिडोर्स हैं और वो एग्रीकल्चर बेस्ड एरिया है ये पूरा। तो सर राइटर कह रहे हैं कि एक फ्रे-, फ्रेट कॉरिडोर का किलोमीटर बनाने में, पर किलोमीटर बनाने में हमें 23 करोड़ चाहिए होता है, लेकिन उससे ज़्यादा तो आप एक बुलेट ट्रेन के एक वैनिटी प्रोजेक्ट बनाने के लिए कम से कम आप 200 करोड़ खर्च कर रहे हो। तो that means यहाँ प्रायोरिटी लैक कर रही है, राइटर इस चीज़ पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। फिर उन्होंने इसके अलावा इन्होंने बोला कि 2023 में ऐसे कम से कम 15 मेजर रेल एक्सीडेंट हो चुके हैं और कैग ने ये तक रिपोर्ट दी है कि कम से कम 50% प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिनके कंप्लीशन के बाद जो एक सेफ्टी इंस्पेक्शन होता है वो तक कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक। तो ओवरऑल पूरा भर के क्रिटिसिज्म है सरकार के, और ये क्रिटिसिज्म पता है सरकार से ज़्यादा पता है क्या है, जो ऑफिसर्स जो टेंडर लेते हैं या ऑफिसर्स जो क्लर्क लेवल के ऑफिसर्स जो इनको टेंडर देते हैं उनके बीच में बहुत ज़्यादा धांधलेबाजी होती है, ठीक है। नो डाउट कोई भी सेंट्रल हो स्टेट गवर्नमेंट डायरेक्टली नहीं चाहेगी कि लॉस हो, क्योंकि नेशन को वापस उन्हें ही बनाना है, लेकिन जो अं-, अंदर लेवल का जो डीलिंग जिससे हो रही है, और पहली बात तो यहाँ एक नेग्लिजेंस, बहुत बड़ी नेग्लिजेंस जो दिख रही है वो ये है कि जिसने पहले जिसके कंस्ट्रक्शन से आ, अगर कोई बिल्डिंग या डैम कोई कोलैप्स हुई हो तो उसको वापस काम क्यों देना है, उस पर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, उस पर कोई केस नहीं है, और ब्लैक लिस्ट होने के बाद भी वो लोग वापस रिपेयर का काम कर रहे हैं और भी, अ, बिल्डिंग्स दी जा रही हैं, तो कहीं ना कहीं ये नेग्लिजेंस है। आप एग्जाम्पल्स का यूज़ आराम से भर भर के कर सकते हैं। तो और अकाउंटेबिलिटी की कमी है यहाँ पे साफ दिख रही है, है ना। तो I hope so आपको ये समझ में आया होगा आज के आर्टिकल्स। Thank you.